नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है उन लोगों के लिए जो चाहते हैं कि अपना जो SIP है कुछ सालों तक चलाऊं, उसके बाद एक रिटायरमेंट फंड की तरह मंथली वहाँ से विड्रॉ भी करूं और कुछ लास्ट में पैसा ही बचे। उन लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाली है जो अपना एक लमसम अमाउंट चार लाख, पाँच लाख, छः लाख एक बार इन्वेस्ट करना चाहते हैं कुछ सालों के लिए, और कुछ साल बाद वो चाहते हैं कि इसी तरह का swp प्लान यानी सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान वो ले सके। तीसरा उन लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट होने वाली है जो ये चाहते हैं कि भाई साहब मेरे पास चालीस, पचास, साठ लाख रुपए एक बार में डाल दो और वहाँ से मंथली मैं विड्रॉल करूँ और लास्ट में मुझे कुछ एक ह्यूज अमाउंट मिले दस साल, पंद्रह साल, बीस साल बाद। तीनों लोगों के लिए एक कंबाइंड वीडियो लेके आया हूं आप लोगों के लिए। तीनों का प्रॉब्लम एक वीडियो में सॉल्व होने वाला है। सबसे पहले चीज़ की भाई आप लोग का यहाँ पे इस डब्ल्यू पी प्लान जो है यहाँ पे है वो तीन लोगों के लिए, ठीक है। पहला वो पर्सन जो SIP करना चाहते हैं, दूसरा वो पर्सन जो एक लमसम अमाउंट क्या करना चाहते हैं, कुछ अमाउंट जमा करना चाहते हैं और कुछ साल तक रखेंगे, फिर उसके बाद वो क्या करेंगे, swp करेंगे, ठीक है। और तीसरा पर्सन वो जो एक ह्यूज अमाउंट अपने पास लार्ज फंड है उनके पास और एक बार में वो तीस, तीस लाख मान लो थर्टी लाख जमा करना चाहते हैं और वो वेट नहीं करना चाहते हैं, वो जैसे ही जमा करेंगे एक दो महीने बाद क्या करना चाहते हैं, वहाँ से एक साल बाद दो साल बाद क्या करना चाहते हैं, वहाँ से फंड विड्रॉल करना चाहते हैं या मंथली विड्रॉल तुरंत ही करना चाहते हैं। तो तीनों लोगों के लिए एज ए फंड जो आप चाहते हो यहाँ पे एक पोर्टफोलियो या इन्वेस्ट करना, तो तीनों लोगों के लिए ये वीडियो सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली है। लास्ट तक जरूर देखिएगा, ए टू जेड सारे इन्फॉर्मेशन मिलेंगे, कहाँ आपको फंड इन्वेस्ट करनी चाहिए, कितना swp आप लेंगे तो कितना लास्ट में आपको पैसे मिलेंगे, उन सब के लिए। सबसे पहला चीज़ हम लोग लेंगे भाई जो अगर SIP करना चाहते हैं, SIP जो करना चाहते हैं या सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान जो लेना चाहते हैं SIP, मान लेते हैं कि SIP क्या करते हैं वो थ्री थाउजेंड पर मंथ करते हैं, थ्री थाउजेंड पर मंथ, ठीक है। उनका जो ए जो है वो स्मॉल कैप में या मिड कैप में या इंडेक्स फंड में मिड कैप में कर रहे हैं। मान लो हमने मान लिया कि मिड कैप में कर रहे हैं और मिड कैप का जो बहुत ज़्यादा अगर रिटर्न है तो कितना भाई, तो लगभग सोलह परसेंट तक करीब तो दे ही देता है रिटर्न। चलो हम लोग रिटर्न सिक्सटीन परसेंट मान लेते हैं, ठीक है। अब क्या करना है कि थ्री थाउजेंड पर मंथ करते हैं तो कितने साल के लिए करते हैं, तो ट्वेंटी ईयर्स मान लेते हैं कि ट्वेंटी ईयर्स तक वो प्लान करते हैं, या ट्वेंटी ईयर्स बाद उनको क्या चाहिए कि swp चाहिए बीस साल बाद। तो बीस साल तक थ्री थाउजेंड पर मंथ वो जमा करते हैं, तो बीस साल बाद अगर वो जमा करेंगे sixteen thousand, sorry, थ्री थाउज़ेंड पर मंथ सोलह परसेंट के रेट से तो उनका टोटल जो अमाउंट आएगा बीस साल बाद टोटल अमाउंट वो हमारा हो जाएगा लगभग फिफ्टी टू लाख के करीब, फिफ्टी टू लाख के करीब हम फिफ्टी लाख मान लेते हैं, फिफ्टी लाख। चलिए फिफ्टी लाख हमारा क्या होगा, उनकी अमाउंट आ जाएगी, ठीक है। SIP वालों की बात कर रहा हूँ जो SIP करना चाहते हैं और 20 साल बाद क्या करते हैं, वो swp करना चाहते हैं। swp प्लान बाद में बताएंगे, अभी बताएंगे भैया कि हमने कितना टोटल अमाउंट 20 साल बाद आपका होगा। चलिए हम बात करें उन लोगों के लिए जो दूसरा प्लान लेके आ रहे हैं, वो लमसम करना चाहते हैं। अगर अगर वो लमसम करना चाहते हैं, कितना करना चाहते हैं लमसम, मान लीजिए कि फाइव लाख वो लमसम करना चाहते हैं, फाइव लाख फाइव लाख वो लमसम करना चाहते हैं, five lakh rupees twenty years के लिए। चलो हम ट्वेंटी ईयर्स मान लेते हैं। इसका भी रिटर्न हम लोग लगभग मान लें कि भाई चलो पंद्रह परसेंट ये भी हमारा जो लमसम करते हैं ना, वो मेनली क्या करते हैं, लार्ज कैप में इन्वेस्ट करना चाहते हैं ताकि वहाँ पे रिस्क कम हो। जो लमसम करते हैं तो एक बार में इन्वेस्ट करना है तो वहाँ पे वो सेफली इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो मैं बात करूंगा कि भाई आप सेफली इन्वेस्ट करिए, आप वहाँ पे इन्वेस्ट करिए जहाँ पे आपके पैसे थोड़ा सा सेफ हो, रिटर्न भी ठीक ठाक थोड़ा सा एक दो परसेंट कम मिले वो ठीक है, लेकिन पैसे हमारे भाई नहीं डूबने चाहिए, पसीने कमाइए। तो यहाँ पे हमने क्या किया भाई, ट्वेंटी ईयर्स के लिए लिया आपने फिफ्टीन परसेंट का। अब इसका जो टोटल अमाउंट होगा ना आपका, total amount at a last, कब, लास्ट ट्वेंटी ईयर्स के बाद, वो टोटल अमाउंट लगभग फोर्टी लाख के करीब होगा। लार्ज कैप में किया है, इंटरेस्ट थोड़ा कम है तो फोर्टी लाख के करीब होगा। और इसका swp हम बताएंगे कि भाई swp लेते हैं तो कितना आपका विड्रॉल करेंगे तो कितना लास्ट में आपको मिलेगा। एक थर्ड जो प्लान है वो थर्ड प्लान लार्ज, उन्होंने क्या किया कि भाई एक बार में उसने थर्टी लाख जमा किया, एक बार में थर्टी लाख किया और उसमें कोई भी उसका जो थर्टी लाख किया और इसका swp वो क्या करते हैं, लेना चाहते हैं। तो सबका प्लान मैं फिक्स कर दिया भाई, तीन लोग हैं और तीनों लोगों ने क्या किया, अलग अलग अपना प्लान चुना। पहले ने SIP, दूसरे ने लमसम कर दिया ट्वेंटी ईयर्स के लिए फाइव लाख, और तीसरे ने कहा कि भाई नहीं मैं तीस लाख एक बार जमा करूंगा और मुझे swp चाहिए, हर महीने चाहिए। चलो उनके लिए भी मैं फंड तैयार करता हूँ, क्या हो भाई। तो चलो हम लोग क्या करना है ना कि चलिए हम लोग चलते हैं कहाँ पे, पहले वालों के पास। पहले वाला क्या है भाई, पहला वाला है कि भाई हमारा ने SIP प्लान लिया है, ठीक है, थ्री थाउजेंड का, उसके पास टोटल अमाउंट है फिफ्टी लाख का। तो फिफ्टी लाख का अमाउंट है और वो चाहता है कि चलो मैं हर महीने क्या करूं, कुछ भी विड्रॉल करूं, चालीस हज़ार विड्रॉ करूं। ये बोल रहा है कि चालीस हज़ार विड्रॉ करूंगा मैं, फोर्टी थाउजेंड विड्रॉ करूंगा फोर्टी के, और हर महीने, और दस साल तक करूंगा, तो कितना मुझे रिटर्न मिलेगा लास्ट में। दस साल बाद मैं चालीस हज़ार चालीस हज़ार करूंगा, दस साल बाद मुझे पैसे भी चाहिए। तो इसके लिए तो भाई मुझे SIP कैलकुलेटर पर चलना चाहिए। चलो हम लोग चलते हैं वहाँ पे, वहाँ पे देखते हैं क्या है। यहाँ पे चलिए हम लोग लेके आ गए। यहाँ पे हमने क्या किया कि आप लोग को देखने को मिल रहा है, देखो भाई हमारे पास कितना रुपीस था, रुपीस था हमारे पास फिफ्टी लाख रुपीस मान लेते हम लोग। चलो यहाँ पे हमने फिफ्टी लाख रुपीस ले लेते हैं, ठीक है। आ, फिफ्टी लाख तरीके विड्रॉल क्या आ रहा है, तो टोटल investment का देखते हैं। टोटल investment हमने किया था पाँच लाख नहीं, एक और कर दो, पचास लाख। पचास लाख का हमारा टोटल investment है। हम चालीस हज़ार विड्रॉ करना चाहते हैं, चालीस हज़ार ले लेते हैं हम लोग। चालीस हज़ार अगर पर मंथ विड्रॉ करना चाहते हैं, रिटर्न आप क्या करिए कि जब भी आप swp में करते हो, जब भी swp में, यानी कि आप चालीस साल बाद जब भी swp में रिटर्न करोगे, देखो आपको मैं सलाह दूंगा कि जो ये फोर्टी लाख है ना, उसको क्या करो, या तो index fund, index index fund में करो, इंडेक्स निफ्टी फिफ्टी में। इसमें क्या होता है ना कि ये बहुत आ, सेफ रहता है, जहाँ पे आपको लगभग बारह परसेंट के इंटरेस्ट मिल ही जाते हैं, दस बारह परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, बारह परसेंट हम लोग ले लेते हैं, इंटरेस्ट आपको मिलेगा। swp की बात करें, बीस साल बाद की बात कर रहा हूँ मैं, जब बीस साल बाद आपके पेमेंट फोर्टी लाख हो जाएगा, उसके बाद आप इन्वेस्ट री इन्वेस्ट करिए एक इंडेक्स फंड में, जहाँ पे सेफली इन्वेस्ट करिए, आपका swp भी चलता रहेगा, ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न मिलेगा। तो मैं बारह परसेंट के रिटर्न की बात करता हूँ, आपने इंडेक्स फंड ले लीजिए या आपके हाइब्रिड कोई फंड है उसमें ले लीजिए, जहाँ पे आपके पैसे गवर्नमेंट फंड में क्या हो रहे हैं, इन्वेस्ट हो रहे हैं, तो आप यहाँ से ले सकते हैं। तो ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न लेता हूँ आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स बाद, तो ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न आपने लिया है, तो चलो हम ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न ले लेते हैं हम लोग, ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न ले लेते हैं हम लोग। उसके बाद क्या बात करते हैं, आप बारह परसेंट, आठ परसेंट या बारह परसेंट कर लेते हैं, ट्वेल्व परसेंट। दस साल तक आपने विड्रॉ किया, टेन ईयर्स ले लेते हैं हम लोग, टेन ईयर्स। तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, देखने को मिल रहा है सर आपका पचास लाख का investment था, फोर्टी एट लाख, फोर्टी एट यानी अड़तालीस लाख आपने क्या किया, विड्रॉ कर लिया, फोर्टी एट लाख आपने विड्रॉ कर लिया, चालीस हज़ार हर महीना दस साल तक। उसके बाद भी आपको छाछठ लाख मिलेगा। यानी आपको क्या देखने को मिल रहा है, देखने को मिल रहा है कि आपने अगर फोर्टी थाउजेंड विड्रॉ किया है, फोर्टी थाउजेंड आपने विड्रॉ किया है, तो लगभग अड़तालीस लाख रुपीस आपको विड्रॉ करेंगे आप, और सिक्सटी सिक्स लाख आपको लास्ट यानी दस साल बाद, टेन ईयर्स बाद, टेन ईयर्स तक लगातार चालीस हज़ार कर ही रहे हैं, उसके बाद भी आपको लगभग बासठ लाख रुपए के करीब आपको मिलेंगे। तो अच्छा प्लान है, यहाँ पे आप इन्वेस्ट करते हैं, निफ्टी फिफ्टी में करिए, और यहाँ पे मिड कैप कोई भी ले लीजिए, बहुत सारे मिड कैप हमने बताया था, sbi mid cap ले लीजिए, एक्सिस बैंक ले लीजिए, क्वांट मिड कैप ले लीजिए, बहुत सारा मिड कैप है, वहाँ से ले लीजिए आप। ठीक है, आइए हम दूसरी बात करते हैं, लमसम। अगर उन्होंने क्या किया कि फोर्टी लाख का लमसम कर दिया और मान लेते हैं कि भाई इसने थर्टी थाउजेंड विड्रॉ करना है, थर्टी के इनको क्या करना है, swp लेना है, थर्टी के, थर्टी थाउजेंड, तीस हज़ार का भी swp लेना है, तब क्या होगा? तो इसके लिए तो भाई चलना पड़ेगा ना हमको। चलो यहीं पे लेते हैं हम लोग, इसको भी सेम जगह आप इन्वेस्ट करिए। आप, मैं सलाह देता हूँ कि इसको भी इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करिए जहाँ पे आपको अच्छे खास, तो यहाँ पे चालीस लाख लेते हैं हम लोग, फोर्टी लाख, चालीस लाख इनका है, और ये चाहते हैं भैया कि तीस हज़ार आप विड्रॉ करें, थर्टी थाउजेंड विड्रॉ करें, आप कुछ भी अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग दस साल तक करेंगे तो आपका अमाउंट कितना होगा। देखो आप छत्तीस लाख आपने विड्रॉ किया, चालीस लाख है, छत्तीस लाख आपने विड्रॉ कर लिया, दस साल तक आराम से पच्चीस, तीस तीस हज़ार निकाला आपने पैसा, उसके बाद उसके बाद भी आपको संतावन लाख मिलेंगे। यानी आपने छत्तीस लाख विड्रॉ कर लिया, समझ रहे हो सर, आपने थर्टी सिक्स लाख विड्रॉ कर लिया swp में, उसके बाद भी आपको लगभग 57 लाख क्या करेंगे, आपको लास्ट में लास्ट पेमेंट अगर चाहो तो आप ले सकते हो, या इसके बाद भी आप चाहो तो swp कंटिन्यू कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये दूसरा प्लान था, यहाँ से भी आप अच्छे खासे रिटर्न ले सकते हो। तीसरा प्लान क्या है हमारा सर? तीसरा प्लान ये है कि ये मान लो कि आप तीस लाख डायरेक्ट जमा करते हो, swp लेते हो, आपको ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न मान लो मिल ही रहा है। मैं बोला ना कि इंडेक्स फिफ्टी में ही आप करो, फंड सेफ जोन है, या लार्ज कैप में आपने किया कोई बढ़िया फंड है उसमें करो, या हाइब्रिड कोई बढ़िया ऐसा लो जो गवर्नमेंट में क्या करे आपका पैसा इन्वेस्ट करे जहाँ पे रिस्क कम हो, वहाँ पे आप। तो आप अगर मान लो इसमें आप करते हो कि भाई बोल रहे हो मैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का तुरंत से swp करना चाहता हूँ, ट्वेंटी फाइव के का, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का हम swp लेंगे, तो क्या होगा? तो कुछ नहीं होगा। चलो देखते हैं क्या होता है। swp आपने twenty thousand, twenty five thousand के लिए, आपके पास कितना पैसा था भाई? थर्टी लाख, तीस लाख आपने तुरंत जमा कर दिया था और तीस लाख आपने जमा किया, ये देख रहे हो थर्टी लाख आपने जमा किया, सॉरी दिख नहीं रहा है क्या? चलो आपने थर्टी लाख जमा किया, ये देखो थर्टी लाख, ठीक है, और थर्टी लाख जमा करने के बाद आपको क्या मिला भाई? आपने पच्चीस हज़ार विड्रॉ कर रहे हो, twenty five thousand, twenty five thousand आपका विड्रॉन प्लान है, यानी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अगर आप विड्रॉ कर रहे हो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो आपका क्या होगा? देखो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का विड्रॉल प्लान है, आपने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड किया, दस साल तक आपने किया, तो लगभग आपने तीस लाख विड्रॉ कर लिया। <laughs> समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? देखो यहाँ पे प्लान देखो सर, आपने क्या किया कि तीस लाख, आपने तीस लाख रुपए इन्वेस्ट किया, थर्टी लाख रुपीस, आपने ट्वेंटी फाइव के का swp लिया इमीडिएट, बारह परसेंट का रिटर्न है, आपने टोटल अमाउंट जो विड्रॉ कर लिया वो तीस लाख आपने विड्रॉ कर लिया दस साल के अंदर, और फिर भी आपका सैंतीस लाख रुपीस ड्यू है। आप क्या कर सकते हो, लास्ट में इसको निकाल सकते हो या आप कंटिन्यू swp कर सकते हो। ये तीन प्लान मैंने डिस्कस किया, तीनों प्लान इतना बढ़िया प्लान है अलग अलग लोगों के लिए। आप swp करना चाहते हो, लमसम करना चाहते हो, या ह्यूज अमाउंट एक बार में करके swp लेना चाहते हो, तीनों के लिए ज़बरदस्त फंड है, जब सॉरी <laughs> ज़बरदस्त प्लान है, और यहाँ पे आप पैसे ज़रूर इन्वेस्ट करके आप अच्छे खासे, तो बहुत सारे कमेंट आते हैं, तो मैं सब सारे कमेंट्स को एक साथ करके तीनों लोगों के लिए मैंने एक बार में एक वीडियो तैयार करके दे दिया। वीडियो पसंद आई थी तो लाइक सब्सक्राइब मार दिया करिए सर, आप लोगों का motivation से काम चलते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।